हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर पूजा गुपता और मेरे चानल होमियो मिराकल्स में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में मैं आपको उन मोस्ट इफेक्टिव होमेपेथिक मेडिसन्स के बारे में बताऊंगी जो आपकी कील मोहासों की पॉबलम को जड से खतम कर देंगी प्रॉपर डॉजिस में अगर आप ये मेडिसन्स लेंगे तो आपकी ये प्रॉबलम हमेशा-हमेशा के लिए दूर हो जाएगी तो आईए स्टार्ट करते हैं सबसे पहली मेडिसन है नेट्रमियोर ये एक de-packting constitutional दवाई होती है जो puberty age की females पर बहुत अच्छा काम करती है अगर आपकी skin greasy, oily, chip-chipy है और उस पर हमेशा सूखे वे चोटे-चोटे दाने निकले रहते हैं especially hair margins पर जैसे कि ये बाल हो गया हमारा और ये forehead हो गया तो इसकी जो hair line होती है यहाँ पर या फिर आपके side locks के area में तब आपको और गर्मी में जो दाने होते हैं ये बहुत जादा बढ़ जाते हैं या फिर आपने spicy food खाया है उसके बाद दाने बहुत जादा निकल गए है तब आपको नेट्रम यूर 30 सुबह शाम कुछ दिनों के लिए लेनी है इससे आपकी ये दानों की problem हमेशा के लिए solve हो जाए हमारी दूसरी दवाई है barbaris aquafolium ये सभी तरह के acne, pimples, scars, pigmentation के लिए ब forehead पर, neck पर, scalp पर भी है तब आपको barbaris aquafolium यूज करनी है इसको हम tincture form में यूज करते हैं मतलब liquid form में ये use होती है medicine इसके tincture की 10 बून आप थोड़े से पानी में मिला कर सुबह शाम कुछ दिनों के लिए लिए उसको यूज करने से आपके सारे के सारे दाने जो है वो आपका जो face है वो एकदम neat and clean हो जाएगा तीसरी दवाई होती है hydrokotyle अगर आपके दाने skin color के हैं बहुत मोटे मोटे हैं और साथ में एकदम tight हैं और उनमें खुझली भी बहुत जादा होती है तब आपको hydrokotyle 30 लेनी है सुबह शाम दो-दो-बूदे कुछ दिनों के और फिर skin के साथ मिल जाएंगे ठीक हो जाएंगे और जो hydrokotyle के patients होते हैं उनमें peculiar symptom यह होता है कि उनके पैरों में मतलब जो souls होते हैं पैरों का जो base होता है उसमें हमेशा उनको बहुत जादा sweating होती है और खुझली लगी रहे fourth medicine is eugenia jambos यह simple acne, acne rosacea, pimples के लिए specific medicine होती है इसमें जो दाने होते हैं वो painful होते हैं हलका हलका दर्द उनमें हमेशा रहता है और इसके जो patients होते हैं उनको nails मतलब नाखुनों से related problems भी जादा तर रहती हैं उनको बारबारी infection हो जाता है नाखुनों में या nail bed में swelling हो जाती है या फिल fungal infection हो जाता है अगर आपको कुछ इस तरह है कि अगर आपको symptoms आ रहे हैं दाने निकल रहे हैं साथ में recurrent nail infection भी है तो आप eugenia jambos यूज कीजिए यह बहुत अच्छा काम करती है next is calibrome calibrome लड़कों के लिए बहुत अच्छी दवाई होती है इसमें क्यों होता है इसमें जो acne के दाने होते हैं वो बहुत जादा फैले हुए होते हैं face के साथ साथ वो आपके shoulders पे upper back पे chest पे neck area में भी हो सकते हैं और यह थोड़े थोड़े reddish और bluish color के होते हैं और इनमे itching भी बहुत जादा होती है और हलकी हलकी burning भी रहती है pigmentation हो जाती है इन दानों के चानों तरफ साथी जो calibrome के patients होते हैं इनको mental stress भी बहुत जादा होता है इनको memory के issues रहते हैं बात बीच में करते करते हैं यह लोग भूल जाते हैं नीन से related problems इने रहती हैं अगर आपको stress और आपने साथ साथ हैं तो काली ब्रोम 30 आपके लिए best medicine है सुबह शाम दोदोबूंद आप 15 दिनों के लिए ले लीजें आपकी सारी problems एकदम ठीक हो जाएंगे नेक्स medicine है हीपर सल्प अगर pimples में secondary bacterial infection की वज़े से पस बन गई है दर्द बहुत जादा हो रहा है से बनती है अनिमल कार्बन से और complicated pimples के लिए बहुत अच्छी दवाई होती है जब आपको पस के साथ साथ स्किन पे छोटे छोटे अलसर्स भी मन जाते हैं जिसमें से बहुत जादा smell वाला discharge आ रहा होता है और burning बहुत जादा होती है और साथ में patient को बहुत weakness भी फील होती है तब हमें कार्बो अनिमेलिस 30 सुबह शाम 3-4 दिन तक लेनी है और उससे हमें बहुत जादा अराम हो जाएगा इसके अलावा WSI company के appointment आता है और उसका नाम है topi barbaris ये cream आपको रोज रात को सोने से पहले अपने दानों पर लगानी है अगर आप खाने की दवाई के साथ ये लवाई आप रात को लगा कर भी सोएंगे और सुबह अपना face clean कर लेंगे तो इससे आपके दाने बहुत ही जल में बताना possible नहीं है अगर आपको ये information अच्छी लगी तो please मेरे वीडियो को like कर दीजे और मेरा चैनल भी subscribe कर दीजे अपनी अगली वीडियो में हम आपको एक बहुत ही फेमस गाईनी से मिलवाएंगे जो कि खुद अपने patients को homeopathic treatment के लिए refer कर दीए आज के लिए बस इतन में thank you